नमस्ते दोस्तों, radha swada चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे chana dal tadka recipe. बिल्कुल dhaba style tadka बनाएंगे और ये बहुत ही easy तरीके से बनाएंगे। खाने में ये तड़का बहुत ही ज़्यादा testy लगता है। तो चलिए फ्रेंड्स, तड़का बनाना शुरू करते हैं। तड़का बनाने के लिए मैंने आधा कप चना का dal लिया था। इसे मैंने एक घंटे के लिए पानी में सोख करके रखा था। उसके बाद मैंने इसका पानी जो है हटा लिया है, इसे अच्छे से धो लिया है। अब हम सारा dal जो है प्रेशर कुकर में डाल देंगे। अगर आप dal को सोख करके बनाते हैं तो dal जल्दी भी बन, बन जाता है और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पे देखिए सारा dal जो है मैंने कुकर में डाल दिया है। और अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, जितना dal का लेवल है उससे थोड़ा सा ज़्यादा पानी रहना चाहिए। और अब हम इसमें नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और थोड़ी सी हम इसमें हल्दी ऐड करेंगे और इसे हम गैस पे रख देते हैं। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम चार से पाँच सीटी आने तक इसे पकने देते हैं। dal जो है हमारा पक चुका है। अब हम गैस पे एक कढ़ाई रखेंगे। मैंने यहाँ पे नॉन स्टिक कढ़ाई का यूज़ कर रही हूँ और इसमें हम लगभग दो से तीन चम्मच के करीब सरसों का तेल डालेंगे और तेल को हम गर्म होने देंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे कूटे हुए गरम मसाला, जिसमें मैंने दो से तीन लौंग लिया था, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा और मैंने थोड़ी सी जावित्री ली थी और मैंने एक छोटा इलायची हरा वाला लिया था। और इसके साथ साथ मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच कस्तूरी मेथी और इसे लो फ्लेम पे हम थोड़ा देर के लिए भून लेंगे। गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे अभी। और इसके बाद ये जब थोड़ा सा भून जाएगा उसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज। मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज को बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया, आप देख पा रहे होंगे मैंने चॉपर से इसे चॉप किया है। और इसे हम अच्छे से भूनेंगे जब तक ये बिल्कुल ब्राउन ना हो जाए। इसके साथ साथ मैंने यहाँ पे हरी मिर्च डाला है, मैंने दो हरी मिर्च डाला, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और प्याज को अच्छे से भूनेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, प्याज हमारा बहुत ही अच्छे से भून चुका है, बिल्कुल ये ब्राउन सा दिख रहा है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट है। इसमें मैंने हरी मिर्च को भी पीस दिया था और अब हम इसे भी कुछ सेकंड के लिए भून लेते हैं। गैस का फ्लेम मीडियम और लो के बीच में रखेंगे, हाई फ्लेम पे नहीं पकाएंगे। और जैसे ये मसाले थोड़े से भून जाएंगे उसमें हम इसमें हम डाल देंगे टमाटर। मैंने एक बड़ा साइज़ का टमाटर को बारीक चॉप करके डाल दिया है। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और लो फ्लेम पे हम इसे कवर करके एक से दो मिनट पकने देते हैं ताकि टमाटर बिल्कुल अच्छे से गल जाए। तो एक से डेढ़ मिनट के बाद कवर हम हटा लेंगे और यहाँ पे देखिए टमाटर बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। इसे हम अच्छे से इस तरह से मैश कर लेते हैं और अब हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। सूखे मसाले में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच किचन किंग मसाला और थोड़ी सी हल्दी मैंने डाला है, आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर और मैंने आधी छोटी चम्मच के करीब धनिया पाउडर डाला है। डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। पानी हमें डालना इसलिए है ताकि मसाले जो है वो जले नहीं। और अच्छे से मिक्स करने के बाद गैस का फ्लेम लो कर देते हैं और इसे हम फिर से कवर कर देंगे और आधा से एक मिनट के लिए पकने देंगे।
आधा मिनट बाद हम कवर हटा लेंगे और देखेंगे यहाँ पे मसाले बहुत ही अच्छे से भून चुके हैं। आप देख पा रहे होंगे तेल जो है मसाले के ऊपर आ गया है। तो इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम इसमें तड़का ऐड कर देंगे जो dal हमने पका के रखा है प्रेशर कुकर में। dal हमें बिल्कुल गलाना नहीं है, देखिए इस तरह से रहना चाहिए। तो अब dal को डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इस तरह से आप तड़का ज़रूर बनाइए, बहुत ही ज़्यादा testy लगता है। तो यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे क्योंकि हम इसे दो से तीन मिनट और पकाना है। तो थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। आप अपने अकॉर्डिंग पानी ऐड कर सकते हैं, तड़का आपको किस तरह से गाढ़ा या पतला रखना है। और साथ साथ हम यहाँ पे धनिया की पत्ती ऐड करेंगे, लगभग एक मुट्ठी के करीब मैंने धनिया की पत्ती डाला है। और अच्छे से मिक्स करने के बाद गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और लो फ्लेम पे हम इसे दो से तीन मिनट पकने देंगे। तो लगभग दो से तीन मिनट के बाद कवर हटा लेते हैं और यहाँ पे तड़का बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। यहाँ पे हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। नमक आप पहले टेस्ट कर लें, उसके बाद ही ऐड करें, क्योंकि dal में हम ऑलरेडी नमक डाल के पकाए थे dal को हमने। और अब हम हमारा जो तड़का बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। इसे हम दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। उसके बाद हम तड़का के ऊपर रोगन डालेंगे। तड़का को हम एक सर्विंग बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और यहाँ पे मैंने गैस पे रखा है एक तड़का पैन और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच के करीब देसी घी। देसी घी से ही आप तड़का लगाएँ, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। घी को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। जैसे ही घी गर्म हो जाएगा, इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा और जीरा को अच्छे से भुनने देंगे, ब्राउन होने देंगे। तो जैसे ही जीरा ब्राउन हो जाएगा, उसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और इसे डालने के बाद तुरंत हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, नहीं तो ये बिल्कुल जल जाएगा। उसके बाद हम इस रोगन को तड़का के ऊपर इस तरह से डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए मिर्च जो था वो थोड़ा सा जल चुका है, इसीलिए थोड़ा सा ब्लैक सा दिख रहा है। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और ऊपर हम धनिया की पत्ती से गार्निश कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारा बहुत ही testy ये chana dal का तड़का बन के तैयार हो गया है। अगर आप इस तरह से तड़का बनाते हैं तो सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और अगर आपको ये recipe थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी नेक्स्ट recipe के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, बाय।